दोस्तों ये है टेक्नो स्पार्क सेवन का octa core version. इससे पहले मार्केट में टेक्नो स्पार्क सेवन चल रहा था जो क्वाड कोर प्रोसेसर के साथ आता था, लेकिन अभी कर दिया है इसे अपग्रेड और अब ये octa core processor के साथ आपको मिलेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका प्राइस हम जान लेते हैं, तो ये आपको सात हजार चार सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। इसमें आपको two G B RAM, thirty two G B का इंटरनल स्टोरेज, रियर में आपको सोलह मेगापिक्सल और फ्रंट में आपको आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। मोबाइल का डिजाइन आपको बॉक्स में कहीं भी देखने को नहीं मिलता है। सिक्स थाउजेंड एम एच की आपको इसमें बैटरी मिलती है जो कि बॉक्स में भी मेंशन की गई है और octa core version को भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो चलिए अब इसको हम ओपन करते हैं और देखते हैं क्या क्या दिया गया है इसमें और नया कुछ खास। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर दीजिए, क्योंकि इसी प्रकार की अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिलती रहती हैं। तो बॉक्स को हमने ओपन कर लिया है। सबसे ऊपर आपको स्मार्टफोन रखा हुआ मिलता है जिसे फिलहाल के लिए हम साइड में रख लेते हैं और अंदर देखते हैं तो यहाँ पर आपको एक यूजर मैनुअल और ट्वेल्व मंथ का वारंटी कार्ड दिया गया है। इसके अलावा अंदर आपको मिलेगा एक चार्जर अडेप्टर, ये टेन वोल्ट का है, फाइव वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग आपको इस चार्जर से मिलती है। इसके अलावा आपको एक व्हाइट कलर की normal micro U S B cable इसके साथ दी गई है। और ये रहा हमारा स्मार्टफोन जिसका फ्रंट लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। इन हैंड फील काफी कंफर्टेबल लग रहा है, हालांकि हैवी और थोड़ा सा बड़ा हाथ में आपको महसूस होगा क्योंकि इसमें आपको लगी मिलती है सिक्स थाउजेंड एम एच की दमदार बैटरी। इसके अलावा मोबाइल का जो बैक पैनल है वो आपको काफी अच्छा दिया गया है। इसमें आपको अलग अलग पैटर्न के साथ डिजाइनिंग देखने को मिलती है। हल्के हल्के रिजेस आपको महसूस नहीं होंगे, लेकिन इन पर स्क्रैचेस आ सकते हैं, कवर जरूर लगा के रखें। स्पार्क की ब्रांडिंग की गई है काफी बड़े फॉन्ट के साथ। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको दिया गया है साढ़े सात हजार रुपए के अंदर। और कैमरा सेटअप पे नजर डालें तो यहाँ पर आपको सोलह मेगापिक्सल का मेन कैमरा और दूसरा ए आई लेंस कैमरा, एक supporter camera with L E D flash light दिया गया है। इसके अलावा फ्रंट में आपको ड्रॉप नॉच के अंदर आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। मोबाइल के राइट साइड में आपको पावर ऑन की प्लस वॉल्यूम रॉकर्स दिए गए हैं। ऊपर की साइड आपको कुछ नहीं मिलेगा। लेफ्ट साइड में सिम ट्रे, जहां आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों एक साथ लगा सकते हैं। मोबाइल के बॉटम में आपको प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और three point five M M का ऑडियो जैक दिया गया है। स्पीकर ग्रिल आपको नजर नहीं आ रहा होगा क्योंकि इसमें आपको ऊपर कॉलिंग स्पीकर के साथ ही स्पीकर ग्रिल भी दिया गया है। इसके अलावा मोबाइल हमारा बूट हो गया है और इसकी जो ब्राइटनेस है इसे हम फुल कर देते हैं ताकि डिस्प्ले और अच्छे से हमें देखने को मिल जाए। ऊपर शॉर्टकट में आपको सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, वाईफाई, हॉटस्पॉट, फ्लैश लाइट। एक बार हम जला के देख लेते हैं तो quad L E D flash light जो काफी कमाल की जल रही है। इसके अलावा आपको अल्ट्रा पावर मोड मिल जाता है। कई सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। मोबाइल में आपको काफी ब्राइट और कलरफुल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। चार सौ अस्सी निट्स की आपको इसमें ब्राइटनेस मिलती है। इसके अलावा आइकन आप देख सकते हैं। यूजर इंटरफेस स्क्रॉल अप करने पर आपको यहाँ सारे के सारे ऐप्स नजर आएंगे। कुछ फालतू ब्लोटवेयर ऐप भी आपको यहाँ पर मौजूद मिल जाएंगे। इसके अलावा बात करते हैं इसके डिस्प्ले साइज की, तो छह पॉइंट पाँच दो इंच की H D plus I P S L C D आपको इसमें दी गई है, जिसका aspect ratio twenty is to nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel और pixel density two sixty nine P P I की आपको इसमें मिलती है। इसके अलावा इसमें आपको साठ हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी दिया गया है। मोबाइल की हाइट है एक सौ चौंसठ पॉइंट आठ मिलीमीटर, विड्थ है इसकी छिहत्तर मिलीमीटर, थिकनेस नौ पॉइंट पाँच मिलीमीटर, वेट दो सौ पाँच ग्राम और बैटरी छह हज़ार एम एच की आपको इसमें मिलती है। ये आपको तीन कलर वेरिएंट में मिलेगा, magnet black colour, Morpheus blue colour जो कि अभी हमारे पास अवेलेबल है, और तीसरा है ग्रीन कलर। जो भी कलर वेरिएंट आपको पसंद आता है आप परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक की सुविधा मिल जाती है, जिससे हमने ऑलरेडी सेट करके रखा हुआ है। तो अभी हमारा जो डिवाइस है वो लॉक है, तो फिंगर को टच करते हैं यहाँ पर और ये डिवाइस अनलॉक हो गया। अगेन ट्राई करते हैं, थोड़ा टाइम लिया, अगेन ट्राई करते हैं, तो बिल्कुल टच करते ही हमारा डिवाइस अनलॉक हो रहा है। हल्का सा टाइम जरूर ले रहा है। इसके अलावा हम सारी फिंगर्स को आगे कर लेते हैं और फेस अनलॉक देखते हैं। तो डिवाइस अभी लॉक है, फेस के सामने किया, टाइम लिया जी, अगेन ट्राई करते हैं। वर्क तो कर रहा है लेकिन फिर भी टाइम जरूर ले रहा है। देखिए, तो इस प्राइस रेंज के अंदर हम एडजस्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा टाइम भी ले रहा है लेकिन वर्क तो कर रहा है। चलिए अब इसकी सेटिंग को हम ओपन कर लेते हैं। तो सेटिंग का जो इंटरफेस है वो कुछ ऐसा आपके सामने खुलता है, बिल्कुल सेम है, कोई अंतर यहाँ पर नजर नहीं आ रहा है। सारी की सारी सेटिंग आपको यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएंगी। स्टोरेज को हम यहाँ पर ओपन करके देखें तो थर्टी टू जी बी में से twenty four percent already use हो चुका है और ट्वेंटी फोर जी बी आपको यूज के लिए अवेलेबल फोन में मिल जाएगी। इसके अलावा एक्सपेंडेबल मेमोरी आप to fifty six G B तक आप इसमें बढ़ा सकते हैं। रैम टू जी बी आपको इसमें मिलती है, जिसमें से अड़तीस परसेंट ऑलरेडी यूज हो चुकी है। चलिए हम आते हैं सबसे ऊपर जो फोन का ऑप्शन दिया गया है my phone का, इसे ओपन करें तो high O S version seven point six point zero आपको इसमें दिया गया है। Two G B RAM, thirty two G B का internal storage, eight megapixel front, sixteen megapixel rear camera, one point six gigahertz का octa core processor आपको इसमें दिया गया है। जो पहला वाला था उसमें आपको क्वाड कोर दिया गया था। सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी है, एंड्रॉइड वर्जन इलेवन आपको इसमें मिलता है। तो मुझे यहाँ पर ज्यादा कोई अंतर देखने को नहीं मिला, सिर्फ यहाँ पर octa core कर दिया है क्वाड कोर से। इसके अलावा ट्वेल्व एन एम का fabrication, graphic power V R G eight three two zero के आपको इसमें मिलते हैं। चलिए एक बार कैमरा को भी ओपन करके देख लेते हैं। तो कैमरा क्लैरिटी आप देख सकते हैं एक सोलह मेगापिक्सल का कैमरा है और क्लैरिटी मुझे यहाँ पर ठीक ठाक लगी। इस प्राइस रेंज के अंदर आपको काफ़ी यूनिक कैमरा मिल जाता है इसका। और जूमिंग देखते हैं इसकी तो फोर एक्स तक आप मात्र जूम कर सकते हैं और जूम क्वालिटी भी आपको इसकी ठीक ठाक मिल जाती है। इसके अलावा आपको यहाँ पर फिल्टर्स मिल जाते हैं, जो भी आपको अगर फिल्टर यूज करते हैं तो यहाँ से आप यूज कर सकते हैं। काफी अच्छे फिल्टर आपको इसमें मिल जाते हैं और टाइम लैप्स का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप टाइम लैप्स में वीडियो शूट करते हैं तो वो भी आपको यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा वीडियो के ऑप्शन में हम जूम देखें तो फोर एक्स तक ही यहाँ पर भी आप जूम कर पाओगे। A I cam, beauty mode, portrait mode, panorama mode, लेकिन स्लो मोशन का ऑप्शन आपको इसमें नहीं दिया है। फ्रंट सेल्फी कैमरा देख लेते हैं तो एट मेगापिक्सल का इसका सेल्फी कैमरा है। तो ब्यूटी मोड में ये बिल्कुल चेहरा को वाइट कर लेता है। हम नॉर्मल मोड में आ जाते हैं ए आई कैम, तो यहाँ पर आपको थोड़ा ठीक ठाक देखने को मिलेगा, लेकिन रियर कैमरा से फ्रंट कैमरा थोड़ा सा बेकार लग रहा है, उतना खास नहीं लग रहा, जबकि एट मेगापिक्सल का है तो उस हिसाब का आपको फ्रंट कैमरा नहीं मिलता है। इसके अलावा सेल्फी कैमरा में जूमिंग देखें तो टू एक्स तक आप इससे जूम कर पाओगे। जी हाँ, देख सकते हैं यहाँ पर। और एक बढ़िया फीचर आपको और दिखा देते हैं, ये रहे double L E D flash light. जी हाँ, अगर आप फ्रंट कैमरा से नाइट में सेल्फी कैप्चर करना चाहो तो इसमें आपको double L E D flash light की सुविधा दी गई है, जो काफी अच्छी लगती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अंधेरे में भी आप सेल्फी कैप्चर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सात हजार चार सौ निन्यानवे रुपए की कीमत में आपको ये टेक्नो स्पार्क सेवन का octa core version कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। क्या आप इसे परचेस करना चाहोगे? दोस्तों अगर आप यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम जैसे ऐप चलाते हो ज्यादातर तो उसके लिए ये स्मार्टफोन काफी अच्छा है। अगर आप थोड़ी बहुत गेमिंग करते हो तो ये गेमिंग के लिए उतना अच्छा नहीं रहेगा। अगर कंपनी ने इसमें octa core कर दिया है अपग्रेड तो कम से कम चिपसेट भी अपग्रेड कर देना चाहिए था। कम से कम इसमें आपको MediaTek Helio G thirty five दे देते तो बढ़िया हो जाता, लेकिन नहीं दिया। चलो कोई बात नहीं, फिर भी हम साढ़े सात हजार रुपये के अंदर एडजस्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके जरूर काम आई होगी, जिससे आपको मोबाइल परचेस करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।